लाइक अणनलाइक टरमस क्या होता है इसमें हमारे पास जो एक्स्प्रेशन होती है उसमें हमने ये देखने होता है कि जो अगर सेम है तो उन्हें राइक टरमस कहते है जैसे यहापर मैंने एक्जामपल दी वी है like terms में 7x, 14x, minus 13x जो factor given है इनके साथ वो तो same है अगर same factor की values आप use करें same factor होना चाहिए जो values आगे दिये है जो coefficient given है वो चाहिए कोई भी हो सकता है जब plus 7 है, 14 है, minus 13 है any type of coefficient हो सकता है लेकिन जो इसके साथ factor given है वो same होना चाहिए like terms में unlike terms की example जैसे यहाँ पर 7x, 14y, minus 13z तीनों के जो factors given है x, y, z यहाँ कि तीनों variables जो given है वो different है अगर different variables, different factors हमारे पस है तो उनको unlike terms कहते है यहाँ पर मारे पस देखो next मेंने के example ओर लिए 7xy and minus yx इसमें मारे पास xy given है यहाँ पर yx given है पर है तो terms दोनों same है तो दोनों यह जो factors दोनों variables same ही है ना चाहे आगे पीछे लिखे है position चाहे आगे पीछे है लेकिन है तो same है तो इसको भी हम बोलेंगे like terms ऐसी terms जो है उनको भी हम like terms ही कहते है अब नीचे मैंने एक और example लिए to find like and unlike terms अब इसमें से मेरे पास like terms कौन सी हैगी 9x x से match करती 3x minus 2x और नहीं है तो यह हमारे like terms में आ गया और like terms कौन सी आ रही है minus 7xy plus 12xy and minus 25yx तो यह साह यह क्या है like terms है unlike terms में हमारे पास कौन सी term आ गी 9yz तो यह क्या हमारी unlike term है क्योंकि यह इनके साथ match नहीं कर रही है और यह पूरी की पूरी यह जितनी values है यह इसके साथ match नहीं कर रही है इनके साह तो इसलिए आपस में भी unlike terms हो जाएंगी लेकिन हमें क्या करना था सिरफ like terms जो है उनको अलग से लिखना था और जो unlike उसको अलग से लिखना था वो यह फर्स तू लाइन में मैंने जो लिखा वो like terms है और लास्ट वाली लाइन में जो लिखा है वो unlike terms है if you like my video please like share and subscribe my channel for further notifications thank you